हाई दोस्तों कैसे हैं आप सब आप आज एक phrasal verb सीखेंगे accord to किसी भी competitive examination के लिए important है मेरा नाम अक्षय है आए इससे सीखते हैं accord to इसकी मीनिंग है किसी को कुछ आदर पुरुवक देना किसी को खास तरह से treat करना किसी को समान के साथ कुछ देना इसके यही अर्थ होते हैं आई इसकी मीनिंग और example समझता है accord to its meaning is to treat someone especially किसी को खास तरह से treat करना और क्या आदर समान दिखाते हुए प्राय हम आदर दिखाते हुए ऐसी बाते करते हैं इसलिए मैं लिख रहा हूँ usually by showing usually by showing respect to treat someone especially किसी को खास तरह पर treat करना तरजीह देना value देना usually by showing respect जैसे के example लेता हैं कि हम जानते हैं हमारी society में teachers को वो सम्मान नहीं दिया जाता है खास तरपर वो सम्मान नहीं दिया जाता है या ऐसा कहें कि teachers हमारे समाज में वो सम्मान enjoy नहीं कर पाते हैं जो सम्मान डॉक्टरों को और वकीलों को दिया जाता है तो एक एक्जाम्पल है इस तरह का, जैसे हम कह सकते हैं, in our society, एक्जाम्पल देखिएगा, in our society, teachers don't enjoy, ओके, teachers don't enjoy, the respect, वो सम्माल, the respect, that is, is, accorded to, देखा आपने, accorded to का इस्तमाल हम ने किया है, that is, accorded to doctors and lawyers, मैं इसे समझा देता हूँ, आपको, in our society, teachers don't enjoy the respect, don't enjoy the respect, that is, accorded to doctors and lawyers, हमारे society में, हमारे समाज में, शिक्षक वो सम्मान का आनंद नहीं उठा पाते हैं, जो सम्मान डॉक्टरों और वकीलों को दिया जाता है, यानि डॉक्टरों और वकीलों को बहुती specially treat किया जाता है हमारे यहां, लेकिंग शिक्षकों का उतना सम्मान नहीं हो पाता है तो accord to means किसी को खास दोर पर तरजीह देना, ट्रीट करना खास कर सम्मान चनक तरीके से क्योंकि आपने accord with सुना है according to सुना है आप यह accord to सुन रहे हैं यह थोड़ा special है, ध्यान रखे Thank you so much इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें यह आपका ही घर है और अच्छे इस्ट्रेंज तक जरूर पहुचाएं Thank you so much